नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एग्जाम वॉरियर के ऑनलाइन स्टडी प्लेटफॉर्म पर। तो आज हम पार्ट थ्री करने वाले हैं biology most important one thousand one liner question का। तो चलिए सबसे पहले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो यहाँ कहा गया है सोयाबीन में प्रोटीन का प्रतिशत होता है, तो कितना प्रतिशत होता है? तो ये होता है बयालीस प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, कैप्सूल का आवरण बना होता है, तो ये स्टार्च का बना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, शहद का प्रमुख घटक है, तो फ्रक्टोज इसका प्रमुख घटक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, कौन सी शर्करा तत्काल ऊर्जा प्रदान करती है? तो ये है ग्लूकोज। शहद में मुख्यतः होता है तो क्या होता है? तो ये होता है कार्बोहाइड्रेट। सर्वाधिक ऊर्जा प्रदान करने प्रदान कौन करता है? तो देखो सर्वाधिक ऊर्जा प्रदान करता है कार्बोहाइड्रेट। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, मानव शरीर में कार्बोहाइड्रेट पुनः संग्रह होता है, तो ये होता है ग्लाइकोजन में। शाकाहारी अधिकतम प्रोटीन खाते हैं, किससे खाते हैं? तो ये खाते हैं दालों से। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए तो प्रोटीन का सर्वप्रथम स्रोत है, तो यह है सोयाबीन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, मानव शरीर में वसा जमा होता है, तो कहाँ? वसा उत्तक में मानव शरीर में वसा जमा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, ऊंट बिना पानी के कुछ दिनों तक मरुस्थल में रहता है, वो ऐसे कैसे कर पाता है? तो वह अपने कुबड़ में जमा किए गए चिकनाई का प्रयोग करके। दांतों में क्या होता है? तो दांतों में कैल्शियम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, किस तत्व का संबंध दांतों की विकृति के साथ है? तो वो है फ्लोरीन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने के लिए कौन सा खनिज आवश्यक है? तो वो है पोटेशियम। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, सागरीय खरपतवार किसका महत्वपूर्ण स्रोत है? तो ये स्रोत है शैवाल का। अब यहाँ पर नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखा जाए तो मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी है, तो यह है स्टेपीज की हड्डी। मानव शरीर की सबसे लंबी हड्डी है, तो यह है फीमर। मनुष्य के शरीर में पैर की हड्डी कैसी होती है? तो ये होती है खोखली। टिबिया नामक हड्डी किसमें पाई जाती है? तो ये टांग में पाई जाती है। मानव शरीर के किस अंग की हड्डी सबसे लंबी होती है? तो वो होती है जांघ की। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, वृद्धावस्था में मनुष्य की हड्डियां क्यों कमज़ोर हो जाती है? तो ये कैल्शियम की कमी की वजह से कमज़ोर हो जाती है। एथलीट को किससे जल्दी और ऊर्जा मिलती है? तो ये मिलती है कार्बोहाइड्रेट से। लंबे समय तक कठोर शारीरिक कार्य के पश्चात मांसपेशियों में थकान अनुभव होने का क्या कारण है? तो यह है ग्लूकोज का अपक्षय। रक्त ग्लूकोज स्तर सामान्यतः व्यक्त किया जाता है तो भाग प्रति मिलियन में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, शरीर में ऊतकों का निर्माण किससे होता है? तो ये प्रोटीन से होता है। प्रोटीन को माना जाता है, तो इसे माना जाता है शरीर का निर्माण करने वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, एंजाइम मूल रूप से क्या है? तो ये एक प्रोटीन है। जैविक सिस्टम में रासायनिक क्रिया की प्रक्रिया को तेज करने में उत्तरदायी पदार्थ है, तो ये होते हैं एंजाइम।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, संतानों की भ्रूणीय अवस्था में माता के गर्भाशय के अंदर ही रक्त का थक्का बनने से मृत्यु हो जाती है। इस रोग को इथ्रोब्लास्टोसिस फिटोलिसिस कहा जाता है। इसका क्या कारण है? तो इसका है पिता का आर एच प्लस तथा माता का आर एच माइनस होना, पॉजिटिव और माइनस नेगेटिव होना। कौन सा रक्त समूह सर्वग्राही है? तो वो है ए बी। ए बी रक्त वर्ग वाले व्यक्ति को सार्वत्रिक ग्राही कहा जाता है क्योंकि उसके रक्त में प्रतिपिंड का अभाव होता है। सार्वत्रिक ग्राही कौन से रुधिर वर्ग का होता है? तो वो होता है ए बी का। कौन सा रक्त सार्वत्रिक दाता होता है? तो वो होता है ओ, जिसे यूनिवर्सल डोनर कहा जाए इंग्लिश में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, यदि किसी पुरुष का रक्त वर्ग ए बी हो तथा महिला का रक्त वर्ग बी हो तो उनकी संतानों में कौन सा रक्त वर्ग उपस्थित नहीं हो सकता? तो उनके संतानों में ओ रक्त वर्ग नहीं होगा। मनुष्य में कुल कितनी हड्डियां होती है? तो ये आप जानते होंगे 200। मनुष्य की खोपड़ी में कितनी अस्थियां होती है? तो वो होती है आठ। मनुष्य के शरीर में पसलियों के कितने जोड़े होते हैं? तो जोड़े होते हैं बारह। शरीर की सर्वाधिक प्रबल अस्थि होती है तो होती है जबड़े की। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, मानव शरीर के शरीर में पुच्छ कौन सी रचना से संलग्न होता है? तो वो होता है बृहदांत्र से। किस प्रक्रिया द्वारा ऑक्सीजन श्वसन के दौरान रुधिर में प्रवेश करती है और फिर उसे छोड़ती है? तो वो है परासरण। कौन सा एक अंग वसा का भजन करने कर कोलेस्ट्रॉल उत्पन्न करता है? तो वो है यकृत। सेरेब्रम किससे संबंधित है? तो ये मनुष्य के मस्तिष्क से संबंधित है। मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग ये प्रमस्तिष्क होता है। मानव शरीर की किन कोशिकाओं में सबसे कम पुनर्नियोजन शक्तियां होती है? तो वो होती है मस्तिष्क की कोशिकाओं में। किस मृतप्राय व्यक्ति का गुर्दा लेने के लिए उसे किस स्थिति में होना चाहिए? केवल तंत्रिकीय प्रकारों का अवसान। तो ये थे कुछ आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। I hope आपको ये वन लाइनर सीरीज अच्छी लग रही होगी। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।